नमस्कार विद्यार्थियों, आपका ऑनलाइन कक्षाओं में स्वागत है। हम अध्ययन कर रहे हैं कक्षा नौ और हमारा जो विषय है हिंदी। हिंदी में हमारी जो पाठ्य पुस्तक है क्षितिज भाग एक और उसके गद्य खंड का अध्याय दूसरा। पहले हमने अध्याय एक का अध्ययन कर चुके हैं हम। आज हमारा जो अध्याय है दूसरा, राहुल सांकृत्यायन और उनके द्वारा लिखा गया जो है ल्हासा की ओर। और ये ल्हासा जो है एक स्थान का नाम है, तो उसका हम वर्णन पढ़ेंगे। तो सबसे पहले जो लेखक परिचय है उसकी जानकारी नितांत आवश्यक है, क्योंकि हमारे इसमें जो प्रश्न पत्र में इससे संबंधित एक प्रश्न अवश्य आता है, तो इसलिए हमें इसका अध्ययन करना नितांत आवश्यक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम। हमारा जो दूसरा अध्याय है राहुल सांकृत्यायन और इनके द्वारा लिखित जो ल्हासा की यात्रा है, तो उसका हम अध्ययन कर रहे हैं। तो राहुल सांकृत्यायन का जन्म सन अठारह सौ तिरानवे में उनके ननिहाल गांव पंदहा जिला आजमगढ़ उत्तर प्रदेश में हुआ। उनका पैतृक गांव कनेला था। अब ये पैतृक यानी कि जहाँ पे पिता दादा निवास करते थे ना, तो वो गांव इनका कनेला था, लेकिन इनका जो जन्म है वो इनके ननिहाल में हुआ, जो कि आजमगढ़ उत्तर प्रदेश में है। उनका मूल नाम केदार पांडे था। उनकी शिक्षा काशी, आगरा और लाहौर में हुई। अब इनकी जो राहुल सांकृत्यायन की जो शिक्षा है वो काशी, आगरा और लाहौर में हुई थी और इनका जो मूल नाम है वो केदार पांडे था। सन 1930 में उन्होंने श्रीलंका जाकर बौद्ध धर्म ग्रहण कर लिया। तब से उनका नाम राहुल सांकृत्यायन हो गया। अब देखिए अठारह सौ तिरानवे में इनका जन्म होता है और इसके बाद में इनका जो मूल नाम है वो केदारनाथ पांडे था, यानी केदार पांडे था। और 1930 में जब ये श्रीलंका जाते हैं, वहाँ पे ये बौद्ध धर्म को ग्रहण कर लेते हैं और उसके बाद में इनका जो नाम है वो राहुल सांकृत्यायन हो गया। राहुल जी पाली, प्राकृत, अपभ्रंश, तिब्बती, चीनी, जापानी, रूसी सहित अनेक भाषाओं के जानकार थे। उन्हें महापंडित कहा जाता था। सन उन्नीस में उनका देहांत हो गया। अब देखिए 33 वर्ष तक इन्होंने जो है बौद्ध धर्म ग्रहण करने के बाद में अलग-अलग जो स्थान है उनका भ्रमण किया और साथ ही साथ इन्होंने अलग-अलग जो भाषाएं हैं उनकी शिक्षा ली और उन भाषाओं के ये जानकार थे, तो इसी कारण से इनको महापंडित भी कहा जाता था। राहुल सांकृत्यायन ने उपन्यास, कहानी, आत्मकथा, यात्रावृत्त, जीवनी, आलोचना, शोध आदि अनेक विधाओं में साहित्य सृजन किया। इतना ही नहीं, उन्होंने अनेक ग्रंथों का हिंदी में अनुवाद भी किया।
अब देखिए इन्होंने जो है अनेक उपन्यास भी लिखी हैं, कहानियाँ भी लिखी हैं, आत्मकथा लिखी हैं, यात्रावृत्त लिखा है, जीवनी, आलोचना, शोध आदि अनेक विधाओं में साहित्य सृजन किया है। और इतना ही नहीं, इन्होंने जो अनेक ग्रंथों का अनुवाद जो है हिंदी में भी किया था। मेरी जीवन यात्रा छः भाग, दर्शन दिग्दर्शन, बाईसवीं सदी, वोल्गा में से गंगा, भागो नहीं दुनिया को बदलो, दिमागी गुलामी, घुमक्कड़ शास्त्र उनकी प्रमुख कृतियाँ हैं। साहित्य के अलावा दर्शन, राजनीति, धर्म, इतिहास, विज्ञान आदि विभिन्न विषयों पर राहुल जी द्वारा रचित पुस्तकों की संख्या लगभग 150 है। अब देखिए इनके द्वारा जो रचित पुस्तकें हैं उनकी संख्या लगभग डेढ़ सौ के करीब है। राहुल जी ने बहुत सी लुप्त प्राय सामग्री का उद्धार कर अत्यंत महत्वपूर्ण कार्य किया है। अब राहुल जी ने बहुत सी जो लुप्त प्राय, जो लुप्त हो चुकी थी ऐसी सामग्री का उद्धार किया, जो कि अत्यंत ही महत्वपूर्ण कार्य है। यात्रा व्रत लेखन में राहुल जी का स्थान अन्यतम है। अन्यतम यानी कि इनके समान और कोई नहीं है, महत्वपूर्ण स्थान है इनका यात्रावृत्त लेखन में। उन्होंने घुमक्कड़ी का शास्त्र रचा और उससे होने वाले लाभों का विस्तार से वर्णन करते हुए मंजिल के स्थान पर यात्रा को ही घुमक्कड़ का उद्देश्य बताया। अब घुमक्कड़ी का शास्त्र, घुमक्कड़ी मतलब जो घूमने वाला है, तो उसके शास्त्र की रचना की है और उससे होने वाले जो लाभ हैं उनका विस्तार पूर्वक वर्णन किया है और कहा है कि किस प्रकार से मंजिल के स्थान पर यात्रा को ही घुमक्कड़ का उद्देश्य बताया है कि किसी एक मंजिल को नहीं प्राप्त करना बल्कि यात्रा करते रहना ही घुमक्कड़ जो है, जो घूमने वाला उसका उद्देश्य होना चाहिए। घुमक्कड़ी से मनोरंजन, ज्ञानवर्धन एवं अज्ञात स्थलों की जानकारी के साथ साथ भाषा एवं संस्कृति का भी आदान प्रदान होता है। अब कहा है कि जो घुमक्कड़ी हैं, घूमने वाले हैं, उनसे घुमक्कड़ी प्रवृत्ति से मनोरंजन तो होता ही है, ज्ञानवर्धन भी होता है साथ ही साथ, और इसके अलावा जो अज्ञात स्थल हैं उनकी जानकारी के साथ ही जो भाषा है, जो संस्कृति है, उसका आदान प्रदान भी होता है। राहुल जी ने विभिन्न स्थानों के भौगोलिक वर्णन के अतिरिक्त वहाँ के जनजीवन की सुंदर झांकी प्रस्तुत की है। और राहुल जी ने विभिन्न जो स्थानों का भ्रमण किया है उसकी भौगोलिक स्थिति का तो वर्णन किया ही है, साथ ही साथ वहाँ का जो जनजीवन है तो किस प्रकार का है, तो उसकी सुंदर जो झांकी है वो भी इन्होंने प्रस्तुत की है। झांकी का मतलब होता है दृश्य, जो हमारे इसमें संकलित हैं ल्हासा की ओर। तो उसमें लेखक जो है वो क्या बताना चाहता है, उसका मूल उद्देश्य क्या है, और हमारा जो अध्याय है ल्हासा की ओर, तो इसका मूल भाव क्या है, तो इसका हम अध्ययन कर रहे हैं अभी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। इसमें संकलित अंश जो हमारा इसमें अंश लिया गया है ना एक, तो राहुल जी की प्रथम तिब्बत यात्रा से लिया गया है, जो उन्होंने सन उन्नीस सौ उनतीस से 30 में नेपाल के रास्ते की थी। और तिब्बत जाने के लिए नेपाल के रास्ते से गए हैं वो उन्नीस सौ उनतीस से 30 के बीच में। उस समय भारतीयों को तिब्बत यात्रा की <coughs> की अनुमति नहीं थी। <coughs> अब देखिए, उस समय जो भारतीय लोग थे उनको तिब्बत यात्रा की अनुमति नहीं दी जाती थी, इसलिए उन्होंने यह यात्रा एक भिखमंगे के छद्म वेश में की थी। अब भिखमंगे, अब भारतीयों को तो जाने नहीं दिया जाता था तिब्बत में, अनुमति नहीं थी, तो इस कारण से ये भिखमंगे के रूप में भीख मांगने वाले यानी भिखारी के छद्म वेश में ये वहाँ पे गए थे, यात्रा की थी उन्होंने। इसमें तिब्बत की राजधानी ल्हासा की ओर जाने वाले दुर्गम रास्तों का वर्णन उन्होंने बहुत ही रोचक शैली में किया है। अब तिब्बत की जो राजधानी ल्हासा है तो उसकी ओर जाने वाले जो दुर्गम रास्ते हैं, दुर्गम यानी कि जहाँ पे शीघ्रता से नहीं जा जा सकता, ऐसे कठिन जो है, तो ऐसे रास्तों का वर्णन उन्होंने किया है, बहुत ही रोचक ढंग से किया है, रोचक शैली में किया है। इस यात्रा वृत्तांत से हमें उस समय के तिब्बती समाज के बारे में भी जानकारी मिलती है। अब देखिए, हमने ये पहले पढ़ चुके हैं कि जो सांकृत्यायन जी हैं, जो राहुल जी हैं, उन्होंने वहाँ के भौगोलिक जो वर्णन है वो तो किए ही हैं, साथ ही साथ जनजीवन जो है वहाँ का लोगों का रहन सहन कैसा है, तो इसका भी एक रोचक जो वर्णन इनके उपन्यासों में, यात्रा वृत्तांत में देखने को मिलता है। तो वैसा ही इसमें भी हमें देखने को मिलता है कि जो यात्रा वृत्तांत है ये ल्हासा की ओर, तो इसमें तिब्बती समाज के बारे में भी जानकारी मिलती है। वहाँ की भौगोलिक स्थिति का तो वर्णन है ही, साथ ही साथ वहाँ का जो समाज है, तिब्बती जो समाज है, उसके बारे में भी जानकारी हमें मिलती है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, हमारा जो मूल अध्याय है ल्हासा की ओर, उसका अध्ययन करते हैं। अब देखिए किस प्रकार से वहाँ के जो वर्णन है, जो यात्रा की गई है, तो उसका वर्णन इसमें राहुल जी ने किया है और हर प्रकार से एक चित्रात्मक जो शैली है उसका इन्होंने प्रयोग किया है कि हम पढ़ने से ही, पढ़ने मात्र से ये अनुभव करते हैं कि हम भी उनके साथ में उस यात्रा में शामिल हैं जिस यात्रा का ये वर्णन कर रहे हैं। अब ये नेपाल के रास्ते जो हैं वो तिब्बत जा रहे हैं और तिब्बत की जो राजधानी है ल्हासा, तो उसका इन्होंने अत्यंत ही मनोहारी जो वर्णन है वो किया है। तो चलिए हम भी यात्रा करते हैं ल्हासा की।
तो चलिए आगे बढ़ते हैं। वह नेपाल से तिब्बत जाने का मुख्य रास्ता है। अब नेपाल से तिब्बत जाने का जो मुख्य रास्ता है तो वहाँ चल रहे हैं हम। फरी क्लिंग पॉन्ड का रास्ता जब नहीं खुला था तो नेपाल ही नहीं हिंदुस्तान की भी चीज़ें इसी रास्ते तिब्बत जाया करती थी। अब देखिए इसमें, अब ये स्थान का नाम है फरी क्लिंग पॉन्ड का रास्ता जब नहीं खुला था तो नेपाल ही नहीं हिंदुस्तान की जो चीज़ें हैं ना, वो सारी जो चीज़ें हैं वो तिब्बत के रास्ते ही जाया करती थी। यह व्यापारिक ही नहीं सैनिक रास्ता भी था, इसलिए जगह जगह फौजी चौकियाँ और किले बने हुए हैं जिनमें कभी चीनी पलटन रहा करती, करती थी। अब चीनी पलटन, पलटन का मतलब सेना, कि चीनी जो सेना है, चीन के जो सैनिक हैं वो रहते थे। आजकल बहुत से फौजी मकान गिर चुके हैं। जो फौजी मकान थे ना, जो जिसमें फौजी रहते थे, तो वे मकान गिर चुके हैं। दुर्ग के किसी भाग में जहाँ किसानों ने अपना बसेरा बना लिया है, वहाँ घर कुछ आबाद दिखाई पड़ते हैं। अब देखिए जो दुर्ग था, किला था, उसके कुछ भाग के अंदर किसान जो है वो रह रहे हैं, बसेरा बना चुके हैं और वहीं पर ही कुछ आबादी दिखाई पड़ती है। ऐसा ही परित्यक्त एक चीनी किला था, परित्यक्त जिसको त्याग दिया गया है, जो किसी काम का नहीं है, अब वहाँ कोई नहीं रहता इस प्रकार का, जिसकी सुध बुध नहीं ली जा रही है। हम वहाँ चाय पीने के लिए ठहरे। तिब्बत में यात्रियों के लिए बहुत सी तकलीफ़ें भी हैं और कुछ आराम की बातें भी। अब देखिए किस प्रकार से वहाँ का जो जनजीवन है उसका वर्णन इसमें कर रहे हैं कि तिब्बत में जो यात्री हैं उनके लिए बहुत सी तकलीफ़ें भी हैं और कुछ आराम की बातें भी हैं। वहाँ जाति पाति छुआछूत का सवाल ही नहीं है। अब देखिए तिब्बत एक ऐसा स्थान है जिसका वर्णन ये कर रहे हैं कि वहाँ पे कोई जाति पाति नहीं है, कोई अस्पृश्यता या छुआछूत का भाव नहीं है वहाँ पे, और न औरतें पर्दा ही करती हैं। बहुत निम्न श्रेणी के <coughs> भिखमंगों को लोग चोरी के डर से घर के भीतर नहीं आने देते। अब देखिए लेखक इसमें बता रहे हैं कि बहुत ही निम्न श्रेणी का अगर कोई भिखमंगा है ना, तो उसको ही लोग चोरी के डर से घर में नहीं आने देते। नहीं तो आप बिल्कुल घर के भीतर चले जा सकते हैं, नहीं तो आप जो है घर के अंदर तक चले जाएं तो आपको रोकने वाला कोई नहीं है, है ना, क्योंकि यहाँ पे किसी प्रकार की कोई जाति पाति छुआछूत का भेदभाव नहीं है और हर प्रकार से हर किसी का स्वागत किया जाता है। तो ऐसा भाव इसमें लक्षित करने का प्रयास लेखक ने किया है। चाहे आप बिल्कुल अपरिचित हों, तब भी घर की बहू या सासू को अपनी झोली में से चाय दे सकते हैं, वह आपके लिए उसे पका देगी। अब देखिए इसमें आप चाहे किसी को जानते तक नहीं है तो भी आप घर के अंदर बहू है या कोई सासू है तो उसको अपनी झोली में से चाय दे दें तो आपको चाय बना के दे देगी वो। मक्खन और सोडा नमक दे दीजिए, वह चाय जोड़ी में कूट कर उसे दूध वाला चाय के रंग चाय के रंग की बना के मिट्टी के टोटीदार बर्तन खोटी में रख के आपको दे देगी। अब देखिए इसमें कि आप अपनी जो झोली में से चाय आपके पास में है तो वो दे दीजिए तो वह आपको बना के दे देगी। और साथ ही साथ मक्खन और जो सोडा नमक भी दे दीजिए। अब मक्खन भी क्योंकि वहाँ डालते तिब्बत के लोग, और सोडा नमक भी दे दिए, वह चाय चौंडी में कूट कर अब चाय चौंडी में कूट कर यानी कि जो बर्तन है उसके अंदर कूट कर इसको दूध वाले जैसे चाय बनाते हैं ना तो उस प्रकार की बना के आपको एक टोंटीदार जो बर्तन है आप उसमें रख के आपको दे देगी। यदि बैठक की जगह चूल्हे से दूर है तो आपको डर है कि सारा मक्खन आपकी चाय में नहीं पड़ेगा। अब देखिए, कह रहा है लेखक कि आपने मक्खन दे दिया, सोडा दे दिया ना तो अगर बैठने का स्थान जो है चूल्हे से दूर है तो आपको ये डर रहेगा कि सारा मक्खन उसके अंदर नहीं डाला जाएगा चाय में। तो आप खुद जाकर चौंडी में चाय मथ कर ला सकते हैं। चाय का रंग तैयार हो जाने पर फिर नमक मक्खन डालने की ज़रूरत होती है। अब चाय का रंग तैयार हो गया, यानी कि बन चुकी है, पक चुकी है, फिर उसमें नमक और मक्खन डालने की ज़रूरत होती है। तो इस प्रकार से वो नमक वाली जो चाय है वो बनाई जाती है, उसमें नमक डाल के बनाया जाता है। परित्यक्त चीनी किले से जब हम चलने लगे तो एक आदमी राहदारी मांगने आया। अब राहदारी कहते हैं कि रास्ता दिखाने का जो टैक्स कहते हैं अपने, वो मांगने के लिए आया कि हमने रास्ता दिखाया है तो आप कुछ दीजिए इसका। हमने वह दोनों चिंटे उसे दे दी। अब ये जो चिंटे हैं वो क्या है तो मैं आपको बता देता हूँ कि गांव के पुल से नदी पार करने के लिए जो मजिस्ट्रेट के हाथ की लिखी हुई राहदारी होती है ना, तो लेखक ने अपने मित्र के साथ में उसको दे दी, जो मित्र उनके साथ में गया हुआ है तो वो उसको दे दी, तो उसको चिंटे कहा गया है। यानी कि एक पत्र जो है मजिस्ट्रेट के द्वारा जो राहदारी लिख कर दी गई है तो उसे इसमें चिंटे कहा गया है। शायद उसी दिन हम थोड़ला के पहले के आखिरी गांव में पहुंच गए। अब ये थोड़ला क्या है इसमें, तो थोड़ला बता देता हूँ मैं आपको कि तिब्बती सीमा का एक स्थान है ये थोड़ला। यहाँ भी सुमति के जान पहचान के आदमी थी और भिखमंगे रहते भी ठहरने के लिए अच्छी जगह मिली। अब देखिए ये सुमति एक बौद्ध भिक्षु था, तो जिसका नाम जो है लोवजड़ शेख था, लेकिन इसको लेखक ने साधारण अर्थ में सुमति कहा है और सुविधा के लिए सुमति नाम से पुकारा है। तो सुमति के जान पहचान के आदमी थे वहाँ पे वो, और भिखमंगे रहते थे। भिखमंगे रहते भी ठहरने के लिए अच्छी जगह मिल गई। पाँच साल बाद हम इसी रास्ते लौटे थे और भिखमंगे नहीं, एक भद्र यात्री के वेश में घोड़ों पर सवार होकर आए थे। अब देखिए पहले तो जो यात्रा की थी वो भिखमंगे के रूप में की थी, राहुल जी ने, लेकिन बाद में वो एक भद्र पुरुष बन के आते हैं और घोड़े पर सवार होकर आते हैं। किंतु उस वक्त किसी ने हमें रहने के लिए जगह नहीं दी। और देखिए, भिखमंगों को तो रहने के लिए जगह थी, लेकिन हमें जगह नहीं दी है अब। और हम गांव के एक सबसे गरीब झोंपड़े में ठहरे थे। बहुत कुछ लोगों की उस वक्त की मनोवृत्ति पर ही निर्भर हैं, खासकर शाम के वक्त छड़ पीकर बहुत कम होश आवास को दुरुस्त रखते हैं। अब छंग मतलब जो है एक प्रकार का नशा है, उसको पीने के बाद में कि बहुत ही जो कम लोग हैं वो होश आवास में दुरुस्त रहते हैं, अपने आप को दुरुस्त रखते हैं। तो इसके बाद में हम आगे जो है यात्रा कर रहे थे, तो उस यात्रा का वर्णन हम भाग दो के अंतर्गत करेंगे। तो आज हमने जो है राहुल जी द्वारा जो की गई ल्हासा की ओर यात्रा है उसका अध्ययन किया है थोड़ा, जो भाग के भाग एक के अंतर्गत हैं, किस प्रकार से वहाँ के जो लोग हैं और किस प्रकार से वहाँ पे जाति पाति छुआछूत का भेदभाव नहीं है और हर प्रकार से आप घर के अंदर तक प्रवेश कर सकते हैं। लेकिन जो निम्न वर्ग कह सकते हैं अपने भिखमंगे हैं, निम्न श्रेणी के भिखमंगे हैं, तो उनको घर में प्रवेश नहीं दिया जाता कि कहीं वो लूटपाट नहीं कर लें। लेकिन अन्यथा अन्य जो लोग हैं तो उनको किसी प्रकार की कोई रोक टोक नहीं है, आप घर के अंदर तक जा सकते हैं। घर की जो बहू है या सासू है, आप उसको चाय दीजिए, वह आपको चाय बना के दे देगी, पका देगी, और मक्खन और सोडा वगैरह देंगे तो वह डाल देंगे उसमें। तो इस प्रकार से वर्णन किया है कि किस प्रकार से वहाँ के जो लोग हैं हर प्रकार से सहायक होते हैं और किस प्रकार से उन्होंने चलते हुए एक जो राहदारी मांगने वाला था उसको चिंटा दिया। चिंटा मतलब जो राह मजिस्ट्रेट के द्वारा लिखी गई राहदारी थी वो दी है। और किस प्रकार से उन्होंने तिब्बती सीमा के एक स्थान का वर्णन भी किया है और जहाँ पे भिखमंगे रहते थे, लेकिन अगर वहाँ पे भद्रवेश में गए थे, अच्छे सज्जन वेश में वहाँ गए हम घोड़ों पे सवार होके, किंतु उस वक्त जो है किसी ने हमें रहने की जगह नहीं दी थी। जब भिखमंगे के रूप में आते ना तो जगह नहीं दी थी उनके लिए, तो खंडहर जो है वही थे। तो ऐसे जो वर्णन है इसमें लेखक ने किया है, जिसका हमने अध्ययन भाग एक के अंतर्गत किया है। और बाद में हम जो है भाग दो का अध्ययन करेंगे कि किस प्रकार से जो आगे तिब्बत के रास्ते में आने वाली जो मुसीबतें हैं, जो मुश्किलें हैं, उनका वर्णन इसमें किया गया है और किस प्रकार के जो गांव है और जो आदमी है वहाँ पे देखने को मिल रहे हैं और किस प्रकार की वहाँ पे परिस्थिति है भौगोलिक, और वहाँ के जो लोग हैं उनका रहन सहन कैसा है, तो उसका अध्ययन हम करेंगे भाग दो के अंतर्गत। तो आशा है कि आपको ये भाग एक अच्छे से समझ में आया होगा। इसी के साथ ही हमारा भाग एक पूर्ण होता है और कल जो है भाग दो का हम अध्ययन करेंगे। धन्यवाद।